नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका Success Classes में। जैसे कि आपको पता है हम लोग देखो मई मंथ का जो MAGZINE था उसको कवर कर रहे थे, उसी में देखो IR का टॉपिक देख रहे थे, राइट। एक, एक पार्ट इसका अपलोड हो चुका है वीडियो, ये आज का, आज जो कि इसका दूसरा पार्ट होगा जिसमें जो कि बाकी जो शेष टॉपिक है, अ, तीन टॉपिक इसमें और बचे हैं, वो हम यहाँ पे देख के IR वाला टॉपिक खत्म करेंगे। तो इसमें देखो आज का जो टॉपिक डिस्कस करेंगे, अभी पहला टॉपिक आ रहा है क्या है, भारत की पहले, अ, फिलिस्तीन नीति, राइट, यानी पैलेस्टीन पॉलिसी। अब ये न्यूज़ में क्यों था? न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि देखो जो आपको पता होगा इजराइल और फिलिस्तीन जो कि हमेशा संघर्ष होता रहता है इन दोनों के बीच में, तो इजराइल और फिलिस्तीन, पैलेस्टीन जो था उनके मध्य देखो हिंसक संघर्ष हुआ है, कहाँ पे, गाजा पट्टी पर। तो इसी वजह से ये वाला आर्टिकल जो कि न्यूज़ में था। अब इसको देखने से पहले एक थोड़ा सा पिक्चर देख लेते हैं इस आर्टिकल को देखने से पहले कि किस तरह से जो देखो जो इजराइल है वो पैलेस्टीन पर पूरा अपना एनेक्सेशन कर लिया है। देखो इस पिक्चर से आपको क्लियर हो जाएगा कि ये वाला जो पूरा रीजन आप देख रहे हो ना, ये पहले देखो पैलेस्टीन के कब्जे में था 1947 के पहले पहले, राइट। अब देखो 1947 से क्या हुआ, प-, इसका पार्टीशन का प्लान आया। यहाँ पे जो कि इजराइल ने धीरे धीरे यहाँ पे अपना जो कि देखो ये जो व्हाइट वाला एरिया दिखा रहा है ये इजराइल का रीजन दिखाई दे रहा है, जबकि ग्रीन वाला पैलेस्टीन का। तो देखो धीरे धीरे इजराइल जो कि इसमें अपना हस्तक्षेप बढ़ाता गया, इस, इस, इस पर जो कि अधिकार क्षेत्र बढ़ाता गया। धीरे धीरे आप देखो 1949 से 1967 के बीच में इतना इसका एरिया हो गया। फिर उसका अभी देखो वर्तमान में लगभग मैक्सिमम जगह पर जो कि इजराइल ने जो कि अपना अधिकार क्षेत्र कर रखा है, केवल ग्रीन ये आपका गाजा पट्टी वाला रीजन है और ये वेस्ट बैंक वाला रीजन है। यहीं पर जो कि आपका जो पैलेस्टीन है वो यहीं तक सीमित रह चुके हैं, राइट। अब देखो ये इजराइल में कौन आएँगे, इजराइल में जो आपके यहूदी लोग हैं, क्रिश्चियन लोग हैं वो हैं, और पैलेस्टीन में खासकर मुस्लिम लोग जो होते हैं वो लोग, वो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं। अब देखो ये मुस्लिम समुदाय के पैलेस्टीन लोग हैं, तो इस, इनको जो कि देखो जो सऊदी अरब यानी मध्य एशिया की कंट्री है वो जो कि इनको सपोर्ट करते हैं। ये बात को ये बात मैं आपको क्यों बता रहा हूँ अभी आगे आपको पता चलेगा। तो ये ध्यान रखना कि इजराइल में यहूदी यानी क्रिश्चियन लोग हैं, और जबकि जो आपके पैलेस्टीन है वहाँ पर मुस्लिम समुदाय का पूरा ग्रुप, मुस्लिम समुदाय यहाँ पर रहते हैं। तो इनको कौन सपोर्ट करता है, जो सऊदी कंट्री है या फिर आपका मध्य एशिया की जो कंट्री है वो जो कि पैलेस्टीन को सपोर्ट करते हैं। ये ध्यान में रखिएगा। चलते हैं अपने आर्टिकल पे। तो अभी हमने देखा किस तरह से जो कि इजराइल ने धीरे धीरे पूरा एरिया को कवर कर लिया। तब देखो विवाद का मूल कारण क्या है, इन लोगों के बीच क्यों विवाद हमेशा बना रहता है। तो बोला जाए कि जो पैलेस्टीन शरणार्थी अब देखो काफ़ी सिकुड़ गए, थोड़े से एरिया में रह गए, तो जो पैलेस्टीन शरणार्थी हैं उनके संबंध में क्या किया जाना चाहिए इस पर भी कोई तय नहीं हो पा रहा है। और देखो जो अधिकृत वेस्ट बैंक में यहूदी बस्तियों में को बने रहने देना चाहिए या फिर हटा देना, यानी वेस्ट बैंक के एरिया में अगर जो यहूदी बस्ती बने हैं उनको हटा देना चाहिए कि या फिर उनको रह, रहने देना चाहिए, इस पर कोई जो कि निष्कर्ष नहीं निकल पा रहा है। फिर साथ ही देखो क्या दोनों पक्षों के मध्य यरूशलेम को साझा किया, किया जाना चाहिए। और देखो जो यरूशलेम है ना ये एक धार्मिक रूप से काफ़ी इंपॉर्टेंट स्थल है, यहूदियों के लिए भी स्थल, अ, इंपॉर्टेंट है और जो आपके पैलेस्टीन यानी जो मुस्लिम समुदाय है उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है यरूशलेम वाला रीजन, राइट। तो इस वजह से ये जो कि दोनों ये जो यरूशलेम वाला मुद्दा है ना, दोनों देश चाहते हैं कि यरूशलेम को हम अपनी राजधानी बनाए, लेकिन विवाद के कारण जो कि इसका कोई समाधान नहीं निकल पा रहा है। फिर देखो एक और इसमें विवाद का मुद्दा कारण कि क्या इजराइल के साथ एक फिलिस्तीनी राज्य का भी निर्माण किया जाना चाहिए, मतलब कि क्या दो स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में इनका निर्माण हो सकता है कि नहीं, इस तरह की बातें यहाँ पे कही जा रही है। तो ये विवाद का मूल कारण है। अब देखो अभी वर्तमान स्थिति क्या है कि इजराइल का अभी भी वेस्ट बैंक पर अधिकार है, और यह गाजा पट्टी से अब इजराइल जो कि हट गया है। हमास अपन अनेक फिलिस्तीनी उग्रवादी इस्लामी समूहों में सबसे बड़ा समूह है जिसका गाजा पट्टी पर अभी नियंत्रण है। यानी पैलेस्टीन ने देखो गाजा पट्टी पर नियंत्रण कर रखा है, जबकि इजराइल ने कहाँ नियंत्रण कर रखा कर रखा है वेस्ट बैंक पे। अब देखो इन्होंने जहाँ जहाँ नियंत्रण रखा है ना, इसको अभी यूएन द्वारा मान्यता नहीं मिली है। लेकिन हाँ, अमेरिका ने जो कि इजराइल को सपोर्ट करते हुए बोला कि जो इजराइल की राजधानी को जो यरूशलेम दावा करता है इजराइल कि यरूशलेम हमारी राजधानी है, उसको जो कि अमेरिका ने एक्सेप्ट कर लिया है। तो इस तरह की अभी वर्तमान सिचुएशन यहाँ पे हमने देखा और समझा। अब थोड़ा सा इसके इतिहास में झांकने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष का इतिहास शुरू होता है और क्या-क्या अब तक इसमें डेवलपमेंट वगैरह हुआ है। तो देखो बताया जा रहा है सबसे पहले उन्नीसवीं सदी के अंत में विश्व भर में देखो राष्ट्रवाद या फिर यहूदीवाद का उदय हो रहा था, जिसके चलते यहूदियों ने फिलिस्तीन को लौटना शुरू किया था। फिर देखो 1917 में बेलफोर घोषणा पत्र आया था, फिलिस्तीन के लिए ब्रिटिश मैंडेट का गठन किया गया था। अब ये क्या है, कुछ खास उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, उस पर ज़्यादा आप सोचिए नहीं। फिर देखो क्या हुआ, अब यहाँ से इंपॉर्टेंट हो जाता है। 1941 से 1945 के बीच में क्या हुआ, होलोकास्ट पृथक यहूदी देश के लिए मांग में वृद्धि हुई। यानी कि देखो एक यहूदी देश की मांग में वृद्धि हो गई 1941 से 45 के बीच में कि यहूदियों का एक अलग देश होना चाहिए इस रीजन में, जो जहाँ पे जो पहले पैलेस्टीन था, राइट। फिर देखो कहा जा रहा है यहाँ पे उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या हुआ, यूएन ने हस्तक्षेप किया और दो नए राज्यों के रूप में इजराइल और फिलिस्तीन का गठन किया। यानी यहाँ पे यूएन ने बोला कि अब दो नए राज्य होंगे, इजराइल और पैलेस्टीन, राइट। यहाँ तक हमने समझ में आया उन्नीस सौ सैंतालीस तक की बात। अब देखो उन्नीस सौ अड़तालीस में क्या हुआ, इजराइल ने जो कि इजराइल द्वारा स्वतंत्रता की घोषणा की गई, मतलब कि इजराइल को छोटा सा एरिया दिया गया था, पर इजराइल बोलता था कि हमको इतना छोटा एरिया नहीं चाहिए, हमको जो कि ये जो पैलेस्टीन का जितना एरिया है, खासकर यहाँ पर जो जेरूसलम वाला एरिया है, ये हमको चाहिए, क्योंकि ये वाला एरिया हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये पूरा। तो इसी में देखो विवाद हो गया कि और इजराइल ने और बड़ी स्तर पर जो कि स्वतंत्रता की अपनी मांग की। फिर देखो क्या होता है उन्नीस सौ अड़तालीस से उन्नीस सौ उनचास के बीच में प्रथम अरब इजराइल युद्ध की इजराइल युद्ध होता है, जिसमें इजराइल की जीत होती है। अब देखो मैंने वहाँ पे आपको बताया था जितने भी पैलेस्टीन थे ना वो मुस्लिम समुदाय था, इनका सपोर्ट कौन करता था, जो मध्य एशिया के जो कंट्री थे, चाहे सऊदी अरब हो गया, यूएई हो गया, यमन हो गया, ये सब जो कि आपका जो कि किसको सपोर्ट करते थे, पैलेस्टीन को करते थे। अब इजरा अभी क्या हुआ उन्नीस सौ अड़तालीस जब इजराइल ने स्वतंत्रता की मांग की तो ये जितने मध्य एशिया के कंट्री थे ना, अरब देश, ये सभी जो कि पैलेस्टीन को सपोर्ट किया, बोले कि हम इजराइल के खिलाफ जो कि युद्ध छेड़ते हैं। लेकिन इजराइल ने इस युद्ध में बड़ा चमत्कार करते हुए जो कि जो आपके पैलेस्टीन उनको हरा दिया, जबकि पैलेस्टीन को इतने सारे जो अरब देश थे उनके सपोर्ट था, फिर भी जो कि इजराइल ने छोटी सेना के साथ ही जो कि इनको हरा दिया। अब ये ऐतिहासिक घटना घट गई कि इतना छोटा देश, इतने इतना छोटा देश ने अकेले जो कि इतने देशों के सपोर्ट वाले पैलेस्टीन को भी हरा दिया, तो ये ऐतिहासिक घटना हो गई। अब इसी यहीं से जो कि इजराइल का उदय काफ़ी तेज़ी से शुरू हो जाता है। जैसे हमने देखो मैप में भी देखा था उन्नीस सौ अड़तालीस तक जो इजराइल काफ़ी छोटा सा रीजन में था, लेकिन उन्नीस सौ अड़तालीस के बाद धीरे धीरे देखो काफ़ी बड़ा एरिया में बढ़ जाता है, राइट।
अब देखो यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये युद्ध हो गया यहाँ, जिसमें देखो इजराइल की जीत हो गई थी। फिर उन्नीस में फ़िलिस्तीन मुक्ति संगठन का गठन किया गया। फिर उसका देखो उन्नीस सौ सड़सठ में फिर से युद्ध हुआ, जिसको छः दिवसीय सबसे अब तक का जो कि सबसे छोटा हुआ युद्ध, ये वाला युद्ध आपका रहा है, जो कि छः दिनों तक ही चला, राइट। एक सेकंड इसको कर लेते हैं। हाँ देखो यहाँ पे बोला जा रहा है छः दिवसीय युद्ध, यानी कि फिर से दोबारा युद्ध हुआ, लेकिन ये बहुत ही छोटा युद्ध था, छः दिन में ही ये खत्म हो गया। इजराइल ने वेस्ट बैंक और गाजा पट्टी समेत फिलिस्तीन के कुछ क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया, यानी कि ये वाला जो युद्ध है इस पर फिर फिर जो कि इजराइल ने फिर से जो कि इस, इस युद्ध को जीत लिया। और अब की जो कि इजराइल देखो वेस्ट बैंक और गाजा वाले क्षेत्र में जो कि फिलिस्तीन का जो एरिया था वहाँ पर जो कि कब्जा कर लिया है। अब देखो उन्नीस सौ सत्तासी और तिरानवे में क्या होता है, इंतिफादा, हमास का गठन होता है। हमास जो कि आपका पैलेस्टीन का सबसे बड़ा उग्र सैन्य संगठन टाइप का एक संगठन है, उग्र मुस्लिम संगठन है, राइट। तो इस तरह की बातें उसके इस छः दिवसीय युद्ध के बाद ये होता है कि हमास का गठन होता है। फिर देखो एक ओस्लो समझौता आता है, इसकी परिणत वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में इजराइल के उग्र राष्ट्रवादियों द्वारा इजराइल प्रधानमंत्री की हत्या के रूप में हुई, यानी जब इजराइल की प्रधानमंत्री की हत्या हो गई तब जाके जो कि ओस्लो समझौता है ताकि इन दोनों के बीच में शांति रहे, एक फिर से युद्ध की स्थिति ना बन जाए। फिर देखो दो हज़ार दो हज़ार पाँच के बीच में द्वितीय इंतिफादा आता है, यानी द्वितीय समझौता होती है, जिसमें देखो इजराइल ने गाजा पर से अपना अधिकार त्याग दिया और हमास ने वहाँ पर नियंत्रण स्थापित कर लिया, यानी इजराइल का जो गाजा पट्टी पर जो नियंत्रण था वो उसने छोड़ दिया। तो और यहाँ पे जो कि हमास जो कि आपका पैलेस्टीन का एक उग्र ग्रुप था, उसने जो कि अब यहाँ पे पैलेस्टीन के जरिए जो कि यहाँ पे कब्जा कर लिया, यानी पैलेस्टीन का वो प्रभुत्व आपका गाजा पट्टी पर हो गया। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा कुछ शॉर्ट में समझने की कोशिश की कि इजराइल फ़िलिस्तीन का क्या संघर्ष था, क्या इतिहास था, किस तरह से ये लोग जो कि अपना इनकी जो कि हिस्ट्री साथ साथ आगे बढ़ी है। अब देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट, ये तो हमारे लिए बस ओवरव्यू जानना जरूरी था, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू इतना सब कुछ आपको लिखना नहीं है, बस एक आइडिया आपके दिमाग में होना चाहिए था, उसके लिए जानना जरूरी था। अब देखो जो आपको लिखना है एग्जाम में वो यहाँ से आता है कि भारत की इजराइल फ़िलिस्तीन नीति क्या रही है, भारत ने अब तक कैसे जो कि इजराइल के साथ जो फ़िलिस्तीन है उसके साथ जो कि अपने संबंध बनाए रखा है, उसको यहाँ से हम हम लोग देखो समझेंगे और जानेंगे, राइट। तो देखो बताया जा रहा है कि यहाँ पे जो आपका प्रारंभिक चरण था उस समय देखो भारत ने उन्नीस सौ सैंतालीस में यूएन का जो यूनाइटेड नेशन महासभा था उसमें देखो फ़िलिस्तीन में इजराइल के निर्माण के विरुद्ध मतदान किया था, यानी फ़िलिस्तीन में इजराइल नाम का एक देश अलग से आ रहा है, इसके इसका जो कि भारत सपोर्ट नहीं करता था, वो उस टाइम जो कि भारत जो कि पैलेस्टीन को ही सपोर्ट करता था, राइट। फिर देखो शीत युद्ध का टाइम आया तो उस टाइम भी उस टाइम भी देखो भारत ने जो पैलेस्टीन को ही सपोर्ट किया, इजराइल को उतना सपोर्ट नहीं किया, मतलब भारत मान ही नहीं, मतलब कि जो भारत जैसे देश डेमोक्रेटिक कंट्री थे वो नहीं मानते थे कि इजराइल भी कोई एक देश है, अलग देश है, राइट। इस तरह की बातें यहाँ पर हो रही थी। फिर उन्नीस सौ सड़सठ में वही जो छः दिवसीय युद्ध चला, जब ये छः दिवसीय युद्ध चला तो इस दौरान देखो इजराइल ने पैलेस्टीन के लगभग अठहत्तर प्रतिशत क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया था। तो तब भी देखो भारत ने देखो पैलेस्टीन को ही सपोर्ट किया, भारत ने देखो एक स्वतंत्र संप्रभु फिलिस्तीन राज्य के निर्माण का समर्थन किया था, ना कि आपके इजराइल का समर्थन किया था। फिर देखो उन्नीस सौ, अब यहाँ से जो कि भारत जो कि अपनी विदेश नीति में थोड़ा थोड़ा चेंजेस लाता है और जो आपके इजराइल की इजराइल को देखो यूएसए जो कि डायरेक्ट सपोर्ट करना शुरू कर दिया था और यूएसए का भी प्रभाव था, तो हमको यूएसए से भी अपने रिश्ते अच्छे रखने थे और जो कि वैश्विक स्तर जो चेंजेस हो रही थी उनको उस उस हिसाब से चलना था। तो अब धीरे धीरे यहाँ से नाइनटीन नाइन्टी वन में जो मैड्रिड सम्मेलन होता है तो यहाँ से जो कि भारत धीरे धीरे जो कि इजराइल को रिकॉग्नाइज करना शुरू कर देता है। मैड्रिड सम्मेलन जहाँ दो राज्य समाधान पर सहमति हुई थी और सोवियत संघ के विघटन और वैश्विक व्यवस्था में परिवर्तन के उपरांत भारत ने वर्ष उन्नीस सौ बानवे में इजराइल के साथ पूर्ण राजनयिक संबंध स्थापित किए थे, परंतु वह फिलिस्तीनियों का सदैव समर्थक बना रहा। यानी कि भारत ने देखो इजराइल के साथ जो राजनयिक संबंध उन्नीस सौ बानवे से स्थापित करना शुरू कर दिया था, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हुए थे। देखो हमारे यहाँ जो भी देखोगे इकॉनमी रिफॉर्म वगैरह हुआ था नाइनटीन एट्टी वन में, तो ये नाइनटीन नाइन्टी टू का टाइम पीरियड है, ठीक है। तो उस टाइम की बात कर रहा था। तो इस समय देखो कि भारत ने अपने जो विदेश नीति थी उसमें थोड़ा सा बदलाव लाने की कोशिश की है। अब देखो 2018 में बताया जा रहा है, दो दो हज़ार अठारह में भारत ने डी हाइफेनेशन की नीति अपनाई, जिसका सीधा सा अर्थ है कि इजराइल के साथ भारत के स्वतंत्र संबंध है, एक अलग संबंध है। साथ ही भारत को अपने हितों के आधार पर इन संबंधों को बनाए रखने का अधिकार प्राप्त है तथा यह फिलिस्तीनियों के साथ भारत के संबंधों से भिन्न होंगे। यानी कि डी हाइफेनेशन की नीति भारत ने अपनाया, क्योंकि देखो इसमें ये, इस नीति के तहत ये हुआ कि भारत देखो इजराइल के साथ अपना एक अलग स्वतंत्र संबंध अपनाया है और पैलेस्टीन के साथ एक अलग संबंध अपनाया है, राइट, फिलिस्तीन के साथ। क्यों? क्योंकि देखो अब जो भारत का संबंध इजराइल और पैलेस्टीन का है वो इजराइल पैलेस्टीन के झगड़ों की वजह से नहीं है, झगड़ों की वजह से डिसाइड नहीं होगा कि कौन भारत जो कि किस तरह से, भारत का एक अलग अलग, भारत जो कि दोनों की तरह से एक तरह से देखो अलग अलग नेशन मान लिया है। इजराइल जो कि इजराइल के साथ अलग हमारे संबंध होंगे और पैलेस्टीन के साथ हमारे अलग संबंध होंगे, ठीक है। अब इस तरह की बातें यहाँ पर हो रही थी, यहाँ पर हम लोग देखा। फिर देखो यहाँ पर कहा जाए कि इजराइल और फिलिस्तीन के बीच हालिया हिंसा के उपरांत संयुक्त राष्ट्र में भारत ने न्यायपूर्ण फिलिस्तीन हित और द्विराष्ट्र समाधान के प्रति अपनी अटूट प्रतिबद्धता एवं अपने दृढ़ समर्थन को फिर से दोहराया है। यानी कहने का मतलब यहाँ पे देखो जो अभी हमला हुआ था उसमें देखो यूएन में जो वोट वगैरह हुआ था, तो भारत ने फिर से देखो जो पैलेस्टीन है उनका समर्थन किया है। और साथ ही देखो अपना जो द्विराष्ट्र की नीति है कि इजराइल एक अलग देश हो, पैलेस्टीन अलग देश हो, उस पर भी जो कि अपना समर्थन दिखाया है। तो अब देखो भारत की नीति के पीछे का तर्क क्या है, क्योंकि यहाँ बोला कि भारत क्यों जो कि बार बार जो कि पैलेस्टीन को जो कि सपोर्ट कर रहा है, उसके पीछे क्या कारण है, क्यों इजराइल को उतना सपोर्ट करते हुए नहीं आ रहा है। देखो उसके पीछे कुछ कारण है, क्या कारण है इसके पीछे का तर्क देखो यहाँ पे बताया जा रहा है कि यार देखो जो अगर भारत जो पैलेस्टीन का सपोर्ट कर रहा है ना फिलिस्तीन का, तो वो भारत के मूल्यों के अनुरूप है। कैसे? देखो भारत भारत देखो जब से आज़ाद हुआ ना तब से साम्राज्यवादी विरोधी रहा है। अब देखो जो इजराइल आया ये धीरे धीरे जो कि इनको जो पैलेस्टीन का एरिया था इसको एनेक्स करते हुए आगे बढ़ा है और यहाँ पर अपना अधिकार क्षेत्र कर लिया है। तो भारत जो कि इस तरह के साम्राज्यवाद का विरोधी रहा है, नस्लवाद का विरोधी रहा है, अब विश्व भर में जो कि स्वतंत्रता संघर्ष का समर्थन किया है। यानी जो आपके पैलेस्टीन ये भी स्वतंत्रता के लिए संघर्ष कर रहे थे, तो भारत इस, इस वजह से भी देखो भारत जो कि अपने आदर्श मूल्यों के कारण जो कि भारतीय मूल्यों का अनुरूप जो कि पैलेस्टीन का सपोर्ट करता था। साथ ही देखो एक और कारण इसमें था कि मध्य पूर्व सहयोग, भारत अपनी तेल की आवश्यकताओं के लिए 80 प्रतिशत से अधिक का हिस्सा जो कि आयात करता है। इसके लिए देखो भारत जो कि मध्य पूर्व जो इस्लामिक देश है उस पर निर्भर है। और इस्लामिक देश किसको सपोर्ट करते थे? पैलेस्टीन को सपोर्ट करते थे। अगर देखो भारत पैलेस्टीन का सपोर्ट नहीं करता, इजराइल का सपोर्ट करता, तो ये जो मध्य पूर्व के देश इस्लामिक देश है ना, ये नाराज़ हो जाते भारत से और भारत को आयात जो तेल है उसका इम्पोर्ट करना कम कर देते या बंद कर देते या फिर काफ़ी ज़्यादा जो कि रेस्ट्रिक्शन वगैरह लगा देते। इस इस वजह से देखो भारत अपनी जो ऊर्जा सुरक्षा है उसको भी सुनिश्चित करने के लिए जो कि इस तरह की नीति अपनाया था। फिर देखो और आगे क्या बताया जा रहा है कि वैश्विक नेतृत्व की आकांक्षा। देखो भारत शुरू से जो कि वैश्विक नेतृत्व करने की इच्छा रखता है, तो इस वजह से देखो यूएनएससी में अगर भारत को स्थायी सदस्यता चाहिए तो उसके लिए देखो दो दो तिहाई वोट बहुमत की आवश्यकता होती है, राइट। अब दो तिहाई बहुमत कब मिलेगा? जब हमको यूएन के दो तिहाई जो सदस्य देश है वो वोट करेंगे तब ना। अब इसमें देखो सत्तावन सदस्य केवल ओआईसी के, यानी कि इस्लामिक इस्लामिक सहयोग संगठन ओआईसी के जो कि सत्तावन देश हैं। अब ये सत्तावन देशों का अगर भारत को वोट नहीं मिलेगा तो भारत जो देखो स्थायी सदस्यता के जो टू थर्ड वोट चाहिए वो भारत भारत जो कि प्राप्त नहीं कर पाएगा। इसलिए देखो वैश्विक नेतृत्व की आकांक्षा के लिए जो कि भारत को इन देशों का भी सपोर्ट चाहिए, इसलिए भारत जो कि इजराइल का सपोर्ट न करके पैलेस्टीन का सपोर्ट अब तक करता रहा है। अब देखो यहाँ पे यरूशलेम का वही धार्मिक महत्व बताया जा रहा है यहाँ पे। तो देखो इसमें कहा जा रहा है कि यरूशलेम वस्तुतः यहूदी, इस्लाम और ईसाई धर्मों के पवित्र स्थलों के लिए जाना जाता है। यानी जो यरूशलेम एरिया है यह इस्लाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है और यहूदियों के लिए भी इंपॉर्टेंट है। यहूद इस्लाम के लिए कैसे इंपॉर्टेंट है देखो बोला बोला जा रहा है यहाँ पे अल अक्सा मस्जिद इस्लाम समुदाय हेतु विश्व का तीसरा सबसे पवित्र स्थल है और वेस्टर्न हॉल यहूदी धर्म का पवित्र स्थल है। और ये दोनों देखो अल अक्सा मस्जिद और वेस्टर्न हॉल दोनों जो कि यरूशलेम में ही स्थित हैं, तो इस वजह से दोनों समुदाय के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर साथ ही देखो church of the Holy Sepulchre, ये जो आपका church of the Holy Sepulchre यह क्या है? यह देखो यह यीशु के सूली पर चढ़ाए जाने और उनके समाधि स्थल पर निर्मित एक चर्च है जिसे ईसाई धर्म का एक पवित्र स्थल माना जाता है। और यह भी जो कि आपका church of the Holy Sepulchre कहाँ है? आपका यरूशलेम में ही स्थित है। इस वजह से जो कि यहूदियों के लिए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया हो जाता है। इसी वजह से जो कि तनाव की स्थिति चलती है। अब देखो द्विराष्ट्र समाधान क्या है, ये भी आपका पीटी में पूछा गया था 2018 के I think exam में हुआ था, तो वहाँ पे पूछा था टू स्टेट सोल्यूशन किससे संबंधित है, तो वहाँ पे ऑप्शन था अफ्रीका के दो कंट्री के बीच में और इजराइल और इसके पैलेस्टीन के बीच में, तो इजराइल और पैलेस्टीन वाला सही था। तो ये देखो पीटी के इस तरह से क्वेश्चन आ जाते हैं। तो ये देखो द्विराष्ट्र सोल्यूशन क्या है आपका, यह एक स्वतंत्र स्वतंत्र एवं संप्रभु फिलिस्तीन राज्य अर्थात देश और एक स्वतंत्र संप्रभु इजराइल राज्य के शांतिपूर्ण अस्तित्व को संदर्भित करता है। यानी कि इजराइल और जो पैलेस्टीन है ये दोनों जो कि अलग अलग देश, एक स्वतंत्र देश और संप्रभु देश और दोनों के बीच में जो कि शांति बना रहा है, इसके लिए आपका टू स्टेट सोल्यूशन लाया गया था। देखो यहाँ पे भारत की इजराइल नीति से संबंधित क्या मुद्दे अब यहाँ पे ये आता है। तो यहाँ देखो कहा है कि भारत की वैश्विक महत्वाकांक्षाएं वैश्विक मुद्दों पर निष्क्रिय बने रहने की अनुमति नहीं देती। अब देखो भारत एक तरह से वैश्विक महत्वाकांक्षा रखता है कि यूएनएससी में जो कि उसको स्थायी सदस्यता मिल जाए, तो अगर आपको वैश्विक महत्वाकांक्षा रखना है तो जो वैश्विक मुद्दे उस पर आपको बोलना होगा, किसी एक पक्ष का या फिर दोनों पक्ष में किसी न किसी तरह से शांति व्यवस्था बनाए रखने की कोशिश करनी होगी। लेकिन भारत का जो कि ये सब स्टेप देखोगे निष्क्रिय, यानी कि पैलेस्टीन और इसराइल के संबंध में जो पैलेस्टीन और इसराइल है इसके संबंध में जो भी घटनाएं वगैरह होती है तो भारत अक्सर ज़्यादातर देखोगे इसमें चुप ही रहता है, ज़्यादा कुछ बोलता नहीं है। तो इस तरह के जो कि मुद्दे हैं। दूसरा बोला कि भारत द्वारा फिलिस्तीन का समर्थन एवं भारत का आतंकवाद के प्रति रुख दोनों में विरोध है। तो पैलेस्टीन क्या बोलता है, आतंकवाद को दो तरह से डिफाइन करने की कोशिश करता है कि एक अच्छे आतंकवाद, एक बुरे आतंकवाद। लेकिन जबकि भारत क्या बोलता है कि आतंकवाद को अच्छा बुरा नहीं होता, दोनों जगह आतंकवाद केवल खराब ही होता है, इसमें कोई अच्छा बुराई नहीं है। तो इस तरह के कुछ मुद्दे हैं। फिर इस तरह से निष्कर्ष की बात किया जाता है कि दोनों में हमको देखो दोनों देशों पर संतुलन का संतुलन रूप से जो कि अपनी रणनीति बनानी होगी और दोनों देशों को साथ लेकर चलना होगा, ऐसा नहीं कि किसी एक देश को हम लोग पीछे छोड़ सके जैसा कि अब तक भारत करता है। तो यहाँ पे आपका इसराइल वाला टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट था, ये खत्म होता है। चलो चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो कि क्या है, भारत यूनाइटेड किंगडम संबंध यानी इंडिया यूके रिलेशन, राइट। अब देखो ये क्यों न्यूज़ में था, क्योंकि अभी भारत यूनाइटेड किंगडम के मध्य एक वर्चुअल शिखर शिखर सम्मेलन हुआ है, उसी कारण जो कि ये न्यूज़ में था। अब देखो ये जो शिखर सम्मेलन हुआ इसमें देखो द्विपक्षीय संबंधों को व्यापक रणनीति साझेदारी यानी कंप्रेसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का एक रोड मैप 2030 अपनाया गया कि हम लोग देखो 2030 तक ये ये साथ में मिलकर काम करेंगे। जैसे यहाँ पे एक मोटा मोटा ओवर यूज समझ लो आप, ज़्यादा डिटेल में आपको जाने की जरूरत नहीं कि किस किस क्षेत्र में भारत और जो कि यूके ने प्लान बनाया कि काम करने के लिए। पहले देखो देशों और लोगों को जोड़ना, यानी जैसे जी ट्वेंटी देश पर आपस में सहयोग करेंगे और जो ऑर्गेनाइजेशन बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन वहाँ पे जो हम एक दूसरे को कोऑपरेट करेंगे, आप हमारे पक्ष में साथ रहिएगा, हम आपके पक्ष में साथ रहेंगे, इस तरह की बातें हैं। फिर देखो व्यापार और समृद्धि, यानी कि देखो हम लोग जो कि ट्रेड वगैरह अच्छे से करेंगे, अपने ट्रेड को बढ़ा बढ़ावा देंगे, फ्री मुक्त व्यापार की नीति अपनाने की कोशिश करेंगे। तो इस तरह की बातें हैं जिससे देखो हमारे जो विभिन्न सेवा क्षेत्र है, तकनीकी क्षेत्र है, डिजिटल क्षेत्र है, IT क्षेत्र है, इन सब में जो कि वृद्धि हो सके, सहयोग हो सके हम दोनों का आपस में, राइट। फिर देखो रक्षा और सुरक्षा संबंध है, यानी देखो डिफेंस के क्षेत्र में जो कि हम दोनों एक दूसरे का सहयोग करेंगे, इस तरह की बातें हम आपको देखो जो ब्रिटेन की नेवी है ना वो काफ़ी एक्टिव है, काफ़ी अच्छी है, तो वहाँ से हम जो देखो कुछ नेवी की चीज़ें जो कि वहाँ से ले सकते हैं। फिर देखो आगे बोला जलवायु परिवर्तन जो एक वैश्विक मुद्दा है, इस पर भी जो देखो दोनों देश जो कि कोऑपरेट करेंगे। हर, हर जैसे वैश्विक हरित ग्रिड का पहल शुरू किया गया था आपका, एक विश्व एक सूर्य एक ग्रिड, तो इस तरह से हम जो हम लोग जो कि एक दूसरे के कोऑपरेट करेंगे, राइट। इसी तरह देखो अभी कोविड नाइन्टीन के वजह से स्वास्थ्य का भी मुद्दा काफ़ी हाईलाइटेड वर्ल्ड लेवल पर ये एक जो कि मुद्दा है। तो देखो वैक्सीनेशन की चीज़ें होंगी या फिर आर एन डी होगा जो भी आपका मेडिकल के क्षेत्र में, इन सब चीज़ में जो कि एक दूसरे का सहयोग करेंगे। कुछ इस तरह की बातें यहाँ पे रोड मैप ट्वेंटी थर्टी जो निकला है सबमिट से उसमें की गई है। तो अब देखो मेन मुद्दे पे आते हैं कि भारत के लिए यूके क्यों महत्व है, क्यों इंपॉर्टेंट रखता है यूनाइटेड किंगडम, ये यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे तीन चार पार्ट में। जैसे देखो आर्थिक आधार पर क्यों इंपॉर्टेंट है आपका, फिर निवेश के आधार पे, सामरिक आधार पे, चीन की निर्भरता को कम करने के लिए, आतंकवादी विरोधी, तो ये सब आधार पे जो कि जो यूके है हमें जो कि देखो यूनाइटेड किंगडम यानी ब्रिटेन की आवश्यकता है।
तो आर्थिक आधार पर देखोगे दोनों देशों के रिलेशन कैसे है, तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि भारत और यूके के बीच में देखो व्यापार बढ़कर कितना हो गया, पंद्रह दशमलव पाँच अरब डॉलर तक का पहुँच गया। यानी इन दोनों देशों के बीच में कितना का व्यापार होता है, पंद्रह दशमलव पाँच अरब डॉलर का व्यापार होता है, जिसमें दो अरब डॉलर का व्यापार अधिशेष भारत के पक्ष में, यानी कि जितना भी व्यापार होता है ना एक्सपोर्ट इम्पोर्ट, तो मान के चलो जैसे कि उसमें दो अरब डॉलर जो कि भारत जो कि लाभ में है, भारत को जो कि दो अरब डॉलर ज़्यादा जो कि चीज़ें बेचता है यूके को। इस तरह से यहाँ पे बात की जा रही है। अब देखो हम जो कि यूनाइटेड किंगडम यानी ब्रिटेन को क्या क्या बेचते हैं, सेल करते हैं, अपने देश से क्या क्या एक्सपोर्ट करते हैं यूनाइटेड किंगडम को, वो बताया जा रहा है। कुछ वस्तुओं का नाम जरूर लिखेगा जब भी रिलेशन वगैरह आए किसी दो देशों के बीच में कि क्या मैक्सिमम जो मेजर मेजर चीज़ें क्या एक्सपोर्ट होता है क्या इंपोर्ट होता है वो जरूर आप लिखिएगा, और कितना व्यापार होता है, इस टाइप के जो डेटा होता है ना वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखो हम लोग जो कि यूके को, यूनाइटेड किंगडम को क्या क्या सेल करते हैं, जैसे देखो वस्तुओं में देखोगे जो परिधान और वस्त्र उपकरण वगैरह होते हैं, वस्त्र उपस्कर वगैरह होते हैं, विद्युत उत्पन्न करने वाली जो मशीनरी होती है, उपकरण होती है, पेट्रोलियम होते हैं, सूती धागे होते हैं, कपड़े जूते, ये सब चीज़ें देखो हम ब्रिटेन में एक्सपोर्ट करते हैं। और वहाँ से इंपोर्ट क्या करते हैं, ब्रिटेन से खरीदते क्या है हम लोग। देखो जैसे विद्युत बनाने वाली जो उपकरण, मशीन की जो उपकरण वगैरह होती है, छोटे छोटे पार्ट्स वगैरह, वो अलौह धातु वगैरह, सामान्य औद्योगिक मशीनरी एवं उपकरण व मशीनें, परिवहन उपकरण, पेय पदार्थ आदि जो कि इस सब में शामिल है। तो यहाँ पे आर्थिक महत्व में हमने देखा कि किस तरह से इंडिया क्या जो कि यूके से खरीदता है और साथ ही यूके क्या इंडिया से खरीदता है, क्या एक्सपोर्ट इंपोर्ट दोनों देशों के बीच में होता है, वो हमने यहाँ पे देखा और समझा, ठीक है। और देखो साथ ही यहाँ पे कहा जाए जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात है इंडिया यूके के बीच में, इसकी भी संभावना देखने को मिल रही है क्योंकि दोनों देश जो कि इस पर आपस में बातचीत अभी कर रहे हैं। अभी ये हुआ नहीं है बट हाँ ऐसे आगे भविष्य में होने की संभावनाएँ देखी जा रही है। अब देखो इन्वेस्टमेंट के आधार पर देखो कि कैसे यूके जो कि इंपॉर्टेंट भारत के लिए, तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के आधार पर बताया जा रहा है, देखो कहा जा रहा है कि अगर अब निवेश के आधार पर देखो तो भारत जो है यूके का दूसरा सबसे बड़ा निवेशक है, यानी कि यूके में जितने भी लोग निवेश किए हैं विदेशी देश, उसमें देखो भारत जो कि दूसरा सबसे बड़ा देश है जो कि उसमें यूके में निवेश किया है। ब्रिटेन में लगभग एक लाख दस हज़ार लोगों को रोजगार जो कि भारतीय कंपनियां दे रही हैं, जो कि काफ़ी अच्छा काम कर रही हैं भारतीय कंपनियाँ यूके में। और साथ ही देखो कहा जा रहा है जो भारत में सभी प्रत्यक्ष विदेशी निवेशों के लगभग सात प्रतिशत का प्रतिनिधित्व जो कि यूके करता है, मतलब जितने भी भारत में रेमिटेंस वगैरह आती है उसमें देखो सेवन परसेंट जो जो कि हिस्सा आपका यूके का भी है। तो इस वजह से देखो भारत भारत देखो जो यूके है वो भारत के लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। फिर साथ ही देखो यहाँ पे कहा जा रहा है आपका कि जो सामरिक आधार पर देखोगे तो सामरिक आधार पर किस तरह से इंपॉर्टेंट है यूके हमारे लिए, तो बोला जाए कि जो अमेरिका और चीन के बीच में बार बार देखो प्रतिकूल संबंध देखने को मिलते हैं, जैसे ट्रेड वार की स्थिति हो गई या फिर कुछ सैंक्शन की स्थिति हो गई, तो ये अक्सर देखने को मिलता था। जब अगर हमारी देखो यूके के साथ जो कि कनेक्टिविटी अच्छी होगी, संबंध अच्छा होगा, तो हम यूके के थ्रू जो कि अमेरिका से अमेरिका अमेरिका से जो कि अपना जो कि बातचीत वगैरह होगा, जो भी समझौता होगा वो कर सकते हैं आसानी से, और यूके के थ्रू जो कि चाइना से भी जो कि अपना जो भी बातचीत वगैरह होगा वो भी आसानी से कर सकेंगे। तो इस सम, इस समय में जो कि यूके हमारे काफ़ी जो कि मददगार देश साबित हो सकता है। साथ ही देखो जो कहा जाए कि जो आपका हिंद प्रशांत क्षेत्र है।
यहाँ के शान, यहाँ पे शांति स्थापित करने के लिए, सुरक्षा स्थापित करने के लिए और जो चीन का बढ़ता प्रभाव हिंद प्रशांत क्षेत्र में उसको कंटेन करने के लिए देखो हमको जो कि यूके की आवश्यकता पड़ सकती है। और यूके भी यहाँ के जो हिंद प्रशांत क्षेत्र है यहाँ पे जो कि इंटरेस्टेड है यहाँ पे अपने इन्वेस्टमेंट वगैरह को करने के लिए। तो इस तरह से हमें यूके की आवश्यकता है। और साथ ही देखो जो आपका डिफेंस सेक्टर है, रक्षा के बिक्री में देखोगे जो यूके है यानी ब्रिटेन है, वो देखो पूरे विश्व में लगभग जितने रक्षा के जैसे डिफेंस के जो भी चीज़ें अस्त्र शस्त्र बेचे जाते हैं उसमें लगभग देखो सोलह परसेंट योगदान देता है, यानी सोलह परसेंट चीज़ें जो कि यूके बेचता है। लेकिन ये देखो भारत को बहुत कम बेचता है, भारत को भारत जितना खरीदता है उसका लगभग देखो दो परसेंट से भी कम हथियार वगैरह जो कि यूके से खरीदता है। तो यहाँ पे यूके के लिए काफ़ी बड़ा स्कोप है, एक बाजार है भारत भारत के रूप में। तो यूके यहाँ पे देखो भारत को जो कि अच्छे अच्छे इक्विपमेंट वगैरह दे सकता है वहाँ अपने देश में डेवलप करके टेक्नोलॉजी के थ्रू, जिससे देखो दोनों के बीच में संबंध और अच्छे बन सकते हैं। फिर देखो हम देखो यूके और भारत का अगर संबंध अच्छे होंगे तो चीन पर जो निर्भरता है भारत की वो कम हो जाएगी। किन किन क्षेत्रों में, जैसे देखो फाइव जी नेटवर्क वगैरह जो क्षेत्र है इसमें देखो इंडिया देखो चाइना के पास नहीं जाके यूके के पास जाएगा और यूके की जो कंपनी होगी उससे जो जो कि फाइव जी नेटवर्क के बारे में जो कि डील वगैरह करेगी। और भी जैसे देखो बहुत सारे टेक्नोलॉजी वगैरह, नैनो टेक्नोलॉजी हो गया, आई ओ टी हो गया, इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, तो ये सब विभिन्न जो नैनो टेक्नोलॉजी वगैरह या क्षेत्र है या स्पेस क्षेत्र है, ये सब मतलब टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में यूके हमारा काफ़ी जो कि बड़ा साझेदार बन सकता है, काफ़ी मददगार देश बन सकता है। फिर देखो साथ ही कहा जाए कि आतंकवादी विरोधी एजेंडे के लिए समर्थक, यानी देखो जब भी आतंकवादी का मुद्दा उठ रहा उठा है आपका अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यूएन में या फिर कश्मीर का मुद्दा उठा हो तो you UK ने हमेशा इंडिया को सपोर्ट किया है, इंडिया के इंडिया के साथ ही हमेशा यूके खड़ा हुआ है, इंडिया के पक्ष में ही वोट वगैरह जब भी वोट की स्थिति है तो इंडिया के पक्ष में ही वोट किया है। तो इस तरह से देखो यूके हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर साथ ही देखो सांस्कृतिक और प्रवासी संबंध, 2011 की जनगणना के अनुसार बताया जा रहा है कि यूके के यूके में भारतीय मूल के लगभग डेढ़ मिलियन लोग जो कि वहाँ पे निवास करते हैं, यानी लगभग देखो पंद्रह लाख लोग भारतीय जो कि यूके में निवास करते हैं। ये देखो ये जो पंद्रह लाख भारतीय हैं वो देखो यूके के जीडीपी में छः परसेंट तक का रोल निभाते हैं। अब जैसे जैसे इनकी जनसंख्या, भारतीयों की जनसंख्या वहाँ पे बढ़ेगी, इस तरह से जो यूके का प्रभाव, यूके में जो भारतीयों का प्रभाव है वो बढ़ता जाएगा, जिससे देखो भारत का जो कि यूके में प्रभाव भी बढ़ेगा। तो इसलिए देखो सांस्कृतिक और प्रवासी संबंध भी यहाँ पे बताए जा रहे हैं। फिर देखो भारतीय यूके से हम समझे कि किस तरह से दोनों लोग एक दूसरे में कोऑपरेट कर सकते हैं, सहयोग कर सकते हैं और कहाँ कहाँ दोनों देश आगे बढ़ सकते हैं, राइट। ये सब चीज़ देखा और कैसे कैसे जो, जो कि भारत को जो कि यूके की आवश्यकता है, ये सब चीज़ें यहाँ पर हमने देखा। अब देखो यहाँ पे बताया जाए कि कुछ मुद्दे हैं जहाँ पे देखो दोनों देश जो सहमत नहीं हो पाते हैं या फिर दोनों देश में कुछ ना कुछ तनातनी का माहौल थोड़ा सा कर देते हैं, तो उन मुद्दे को सुधारने की कोशिश कर है। जैसे देखो कौन सा मुद्दा है, पहला मुद्दा तो आपका वही आता है औपनिवेशिक दृष्टिकोण। जैसे अभी भी देखो भारतीय वो सोचते हैं, भारतीयों को लगता है कि जो अंग्रेज है ये वही अंग्रेज है जिन्होंने हम पे राज किया था 200 सालों तक, हम हमारा जो कि कृषि अर्थव्यवस्था था उसको पूरा तबाह कर दिया था, हमको जो कि गरीब देश बना दिया, हमारी जो सोने की चिड़िया कही जाने वाली भारतीय उसको लूट लिया। तो ये औपनिवेशिक जो मानसिकता अभी भी देखो प्रशासनिक नौकरशाहियों में और राजनीतिक क्षेत्र में देखने को मिलता है, जिसके कारण जो कि हमारे इनके बीच में जो वार्तालाप होती है या फिर जो इंडिया यूके के बीच में जो एग्रीमेंट वगैरह होता है वो ठीक से इंप्लीमेंट भी नहीं हो पाता, उसमें काफ़ी देरी वगैरह लगती है। फिर देखो साथ ही कहा जा रहा है कि भारत का जटिल कारोबारी प्रवेश, भारत का देखो यहाँ पे बिजनेस करना थोड़ा सा अभी इंप्रूव हो रहा है धीरे धीरे, पर अभी भी काफ़ी जटिल है, तो इसको इंप्रूव करने की जरूरत है ताकि यूके जो कि यहाँ पे अच्छे से इन्वेस्टमेंट वगैरह कर सके और ताकि यहाँ के लोगों को रोजगार भी, रोजगार का अवसर भी उत्पन्न हो सके। फिर वो कहा जाए यूके की अप्रवास नीतियाँ। अब देखो यूके क्या कर रहा है, अपने यहाँ जो यूके में जो लोग जा रहे हैं इस समय ना, उस पर काफ़ी कठोर कानून नियम लगा रहा है, जिसकी वजह से देखो जो कुशल श्रमिक है, भारतीय जो कुशल श्रमिक है या भारतीय छात्र पर्यटक है, उनको यह व्यवस्था देखो अप्रिय लग रही है, महँगी लग रही है और जटिल भी लग रही है। इस वजह से जो कि यूके में भारतीय लोगों का आना जाना थोड़ा सा कम हो गया है। तो इस पर जो कि यूके को, यूके को जो कि काम करना चाहिए ताकि ये चीज़ें, ये जो समस्या है इस पर जो कि समाधान इसका जल्द से जल्द निकल सके। फिर देखो दोनों देश आपस में रक्षा सहयोग कर सकते हैं। जैसे आपको पता है यूके एक डेवलप्ड डेवलप्ड कंट्री है, राइट। तो इन्होंने जो कि काफ़ी ज़्यादा जो कि आर एन डी किया है रक्षा के क्षेत्र में, तो दोनों देश आपस में जो कि कोऑपरेट वगैरह यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये भी एक तरह से बात यहाँ पे कही जा रही है। साथ ही देखो एक और मुद्दा के रूप में समझ में आ रहा है, मुद्दा जो अभी चल रहा है पाकिस्तान और चीन के साथ निकटता। तो कहा जा रहा है कि देखो अभी यूके जब से ब्रेग्जिट से अलग हुआ है ना, वो पाकिस्तान और चाइना से के, के साथ भी अलग अलग मीटिंग कर रहा है अपने और भी जो कि अपने व्यवसाय के क्षेत्र में यहाँ यहाँ इन दोनों मार्केट में फैलाने के लिए, इन्वेस्टमेंट करने के लिए। तो ये देखो भारत को रास नहीं आ रहा है इस तरह की चीज़ कि एक तरफ चाइना जो कि अरे यूके जो कि हमारे साथ भी बात कर रहे हैं, एक तरफ जो कि पाकिस्तान के साथ भी बातचीत कर रहा है। फिर देखो अभी हालिया जो लेबर पार्टी थी, उन्होंने देखो जो ब्रिटेन की लेबर पार्टी है, उन्होंने देखो कश्मीर का जो मुद्दा था उस पर जो कि सवाल उठाए और किसान आंदोलन जो हुआ तो उस पर सवाल उठाए। तो एक तरह से कहा जाए कि जो भारत की आंतरिक राजनीतिक है, राजनीतिक चीज़ें हैं, उसमें जो कि यूके, यूके की जो लेबर पार्टी वो हस्तक्षेप करी, जो भारत के लिए, भारत को पसंद नहीं है ये सब चीज़ें। तो ये हालांकि ये देखो चुनावी रणनीति होता है, वहाँ पर इलेक्शन अभी थे हाल में, तो इलेक्शन को जीतने के लिए, इलेक्शन में को मोबिलाइज करने के लिए इस तरह की चीज़ें जो कि चलती रहती है, राइट। तो अब देखो वे फॉरवर्ड कहा जा रहा है कि कहाँ हम लोग जो कि अच्छा काम कर सकते हैं, क्या कैसे, और जो कि हमारे यूके और हमारा जो कि संबंध अच्छा या मजबूत बन सकता है। जैसे बोला जाए कि नई वैश्विक आर्थिक भागीदारी का निर्माण कर सकते हैं दोनों देश मिलकर। जैसे देखो भारत, देखो जो अभी आरसीईपी हुआ था आसियान का, इस इसका जो भागीदार भारत बनने से इनकार कर दिया था, राइट। और यूके भी देखो अभी ब्रेग्जिट से बाहर निकल गया है। तो अब दोनों देश देखो एक दूसरे के साथ आर्थिक भागीदारी करके जो कि अपने आप को आर्थिक रूप से मजबूत कर सकते हैं, दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत है। फिर वो कहा जाए कि हिंद प्रशांत का प्रबंधन, यानी जो आपका हिंद प्रशांत क्षेत्र है यहाँ पर चाइना के बढ़ते प्रभाव को कम करने के लिए दोनों देश जो कि दोनों देश चाहते हैं कि यहाँ पे चाइना का एकाधिकार ना हो जाए, और यूके भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट वगैरह करना चाहता है, यहाँ पे यहाँ के यहाँ से जो कि अपने रिलेशन स्थापित करना चाहता है। तो इस वजह से देखो भारत को भी और यूके को भी एक दूसरे को यहाँ पे ज़रूरत है, तो दोनों एक दूसरे देश जो कि एक दूसरे के साथ कोऑपरेट कर सकते हैं। फिर साथ ही देखो कोविड नाइन्टीन महामारी का प्रबंधन, यानी जो कोविड नाइन्टीन महामारी अभी फैला है, इसमें इसके मैनेजमेंट के लिए देखो, देखो दोनों देश जो कि काफ़ी एक दूसरे से सहयोग कर रहे हैं। टीका जैसे वैक्सीनेशन, वैक्सीन एक दूसरे को दिया जा रहा है, लिया जा रहा है, एक दूसरे देश से एक्सपोर्ट इंपोर्ट हो रहा है, और जो भी मेडिकल में आर एन डी वगैरह है कोविड नाइन्टीन को लेकर, या फिर जो भी और अदर मेडिकल हेल्थ है। अब जैसा नहीं कि केवल कोरोना वायरस के बारे में, कोरोना, कोरोना वायरस तो मान लो एक टेम्प्रेरी है, जब वैक्सीनेशन हो जाएगा तो फिर ठीक है, लेकिन और भी जैसे देखो बहुत सारे डिजीज वगैरह जैसे एच I एड्स वगैरह है और भी ऐसे बहुत ज़्यादा डिजीज वगैरह है जिन पे जो कि ये दोनों देश एक दूसरे को सहयोग दे सकते हैं। फिर देखो बोला जाए कि पोस्ट ब्रेग्जिट साझेदारी, पोस्ट ब्रेग्जिट साझेदारी करने का मतलब है कि जैसे देखो अब यूके देखो ब्रेग्जिट से बाहर हो गया राइट, तो इसमें देखो अब भारत के लिए भारत यूके देखो सेवा के क्षेत्र को बेहतर बना सकते हैं एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करके, और भारतीय जो कुशल श्रमिक है उनके लिए अधिक से अधिक रोजगार के अवसर भी उत्पन्न हो सकते हैं अगर ब्रिटेन जो कि इंडिया में इन्वेस्ट इन्वेस्ट वगैरह करता है तो। और इसके साथ ही देखो व्यापक सहयोग कहाँ कहाँ पे यूके और भारत कर सकते हैं, जैसे जो भारत का शहरीकरण है, डिजिटलीकरण है और कौशल विकास जैसे जो कि भारतीय महत्वाकांक्षा जो है उसको पूर्ण करने में यूके काफ़ी जो कि हमारा जो कि सहयोग कर सकता है। इसके साथ साथ देखो जो शिक्षा है, एजुकेशन है, विज्ञान है और इनोवेशन वगैरह है, आर एन डी वगैरह है, वहाँ पे जो कि काफ़ी हेल्प कर सकता है। इसके साथ ही देखो जो स्पेस का क्षेत्र है वहाँ पे भी यूके हमारी काफ़ी हेल्प कर सकता है। नैनो टेक्नोलॉजी है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, और अभी देखो जो आपका क्रिप्टो करेंसी वगैरह चल रहा है, बिटकॉइन वाली चीज़ें, यहाँ सब भी जो, जो आपका ब्लॉकचेन यानी जो आपका ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी यहाँ पे भी देखो यूके भारत की काफ़ी हेल्प कर सकता है, भारत के लिए काफ़ी अच्छा जो कि मददगार देश साबित हो सकता है। तो ये हमने काफ़ी डिटेल से समझा भारत यूके रिलेशन वाला टॉपिक। चलिए देखते हैं अपना अगला टॉपिक। अगला टॉपिक हमारा क्या है, फरजाद बी गैस क्षेत्र, राइट। अब ये देखो कहाँ पर, ये ईरान में है, और ये वाला टॉपिक आपका मेंस के हिसाब से तो नहीं इंपॉर्टेंट है, लेकिन पीटी के हिसाब से जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहला तो यही क्वेश्चन आ सकता है कि ये लोकेशन कहाँ पे, ये फरजाद बी गैस फील्ड कहाँ पे, ईरान में आपका है। अब देखो ये न्यूज़ में क्या था, क्योंकि देखो भारत ने देखो ये जो फरजाद बी गैस ईरान में जो लोकेशन है वहाँ इसको देखो भारतीय कंपनी थी ओ एन जी सी विदेशी लिमिटेड कंपनी, इसने जो कि इसको खोजा था वहाँ पर 2008 में, राइट, 2008 में खोजा था। तो अब ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि जो ये ओ एन जी सी विदेशी लिमिटेड कंपनी है, इसको देखो ईरान गवर्नमेंट ने मना कर दिया कि आप जो कि इसका उत्खनन नहीं कर सकते, हम जो कि इसका उत्खनन किसी और को देंगे ये प्रोजेक्ट, यानी कि ये प्रोजेक्ट जो उत्खनन से संबंधित, इसके गैस को निकालने से संबंधित जो प्रोजेक्ट था ये भारतीयों से छीन लिया गया, भारत, भारत को अब लोग जो कि ये प्रोजेक्ट नहीं दिया गया है, ईरान जो कि इसको किसी और कंट्री के साथ जो कि इसको करेगा। तो ये इस वजह से ये आपका न्यूज़ में था। अब देखो भारत को, भारत को हटाने का जो कारण थे, मुख्य रूप से क्या कारण था वो यहाँ पर कुछ बातें कर लेते हैं। जैसे देखो कहा जा रहा है कि मूल्य निर्धारण पर असहमति, यानी दोनों देश ईरान और आपका इंडिया, राइट, दोनों देश में क्या प्राइस होगा गैस का, अगर उत्खनन होगा तो भारत को किस प्राइस में दिया जाएगा या फिर उत्खनन के संबंध संबंध में क्या प्राइस होगा, तो इस पर जो कि असहमति बन पाई, मतलब कोई सहमति नहीं बन पाई, असहमति रही। तो एक ये भी कारण था कि ईरान ने जो कि इंडिया से ये प्रोजेक्ट वापस ले लिया। फिर दूसरा कहा जाए कि नौकरशाही संबंधी विलंब, यानी देखो दोनों देशों में पेपर के जो कागजी कार्रवाई होती है उसमें काफ़ी देरी हो रही थी, इस वजह से भी जो कि ईरान जो कि इससे पीछे हट गया। फिर साथ ही देखो ईरान पर अमेरिकी प्रतिबंधों का प्रभाव, अब ईरान पर अमेरिका के सैंक्शन, सैंक्शन वगैरह लगे थे तो भारत जो कि इस चीज़ को थोड़ा डिले कर रहा था। भारत सोचा था थोड़ा सा एक बार ईरा, अमेरिका ईरान का माहौल ठंडा होगा, शांत होगा, तब इस पर बात करेंगे। अभी धीरे धीरे इसको टालते जाते हैं, तो इस वजह से भी ईरान को ये पसंद नहीं है, तो ईरान ने जो कि इस, इससे जो कि भारत को बाहर निकालने के लिए विवश कर दिया, मतलब भारत को बाहर निकाल दिया, ये प्रोजेक्ट भारत, भारत से ले लिया। फिर साथ ही देखो चीनी प्रभाव, अब देखो चीन ने अभी क्या किया, पच्चीस वर्षों के लिए जो कि ईरान में देखो चार अगले पच्चीस वर्षों में चार सौ अरब डॉलर का निवेश करेगा, ऐसा जो कि एग्रीमेंट ईरान और चीन के बीच में साइन हुआ है। किस क्षेत्र में इन्वेस्टमेंट होगा, वहाँ ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट करने में, साथ ही ईरान के ऊर्जा संसाधन के निर्माण में जो कि इस तरह की चीज़ें जो कि इन्वेस्ट करा है चाइना। तो इसकी वजह से देखो चाइना की तरफ थोड़ा सा ईरान का झुकाव दिख रहा है, इस वजह से जो कि ये प्रोजेक्ट जो कि भारत भारत को ईरान ने दिया नहीं। कुछ एक ये भी कारण समझ में आता है। तो इस वजह से यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये प्रोजेक्ट क्यों भारत को नहीं मिला था, इस पर हमको काम करने की आवश्यकता है। साथ ही देखो कहा जाए कि ईरान में भारत के निवेश का महत्व, अब ईरान में भारत जो निवेश कर रहा है उसका क्या महत्व है, तो पहला देखो महत्व यही है कि अगर भारत निवेश करेगा तो भारत का जो ऊर्जा सिक्योरिटी वो इंश्योर हो पाएगी। ईरान के पास देखो बहुत बड़ी मात्रा में तेल है, गै-, प्राकृतिक गैस का रिजर्व वगैरह है। तो ईरान देखो हमको जो कि काफ़ी जो कि थोड़ा सा अंतर्राष्ट्रीय मार्केट का जो रेट होता है उससे सस्ते रेट में भी जो कि हमको ऑयल वगैरह देता रहता है। अगर हम ईरान में इन्वेस्टमेंट वगैरह करेंगे तो हमारी जो ऊर्जा सुरक्षा है उसके वो जो कि सुरक्षित हो सकेगी। साथ ही देखो अफगानिस्तान पहुँच, जो अफगानिस्तान तक पहुँच है हमको देखो जो हम अपना चाबहार बंदरगाह यहाँ पर देखो इंडिया ने यहाँ पे चाबहार बंदरगाह डेवलप किया है, तो इंडिया यहाँ से जो कि ईरान में जाएगा, फिर यहाँ ईरान से यहाँ से रेल मार्ग है, यहाँ से होते हुए जो कि अफगानिस्तान में जाएगा। तो इसके लिए इंडिया का अफगानिस्तान में जाने के लिए भी जो कि ईरान में इन्वेस्टमेंट करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस वजह से जो कि ईरान इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ये बताया जा रहा है। फिर थोड़ा सा FARZAD B Gas के बारे में बात किया जा रहा है कि ये देखो अपतटीय प्राकृतिक गैस का क्षेत्र है, इसे 2008 में भारत के ओएनजीसी कंपनी द्वारा खोजा गया था। तो यही बातें यहाँ पे कही जा रही है। फिर साथ ही देखो कहा जा रहा है आपका जो चाबहार बंदरगाह है उसके बारे में बात की जा रही है। देखो जो, जो आपका चाबहार बंदरगाह इसे भारत, ईरान और अफगानिस्तान द्वारा संयुक्त रूप से वस्तुओं एवं यात्रियों की आवाजाही के लिए बहुविध परिवहन के रूप में विकसित किया जा रहा है। और आप यहाँ पे देखो आपको बोला जाए कि भारत को चाबहार में शहीद बेहिश्ती बंदरगाह पर दो टर्मिनल और पाँच बर्थ विकसित करने तथा संचालित करने के लिए दस वर्षों का पट्टा प्रदान किया गया था। अब ये देखो ये पूरा लाइन इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये पीटी के लिए इंपॉर्टेंट रखना इंपॉर्टेंट है कि ये जो आपका शहीद बेहिश्ती बंदरगाह ये कहाँ पर है, ये आपको पता होना चाहिए ईरान में है, ठीक है, चाबहार पोर्ट पर। तो ये आपको ध्यान होना चाहिए ये कहाँ पर है, शहीद बेहिश्ती बंदरगाह ईरान का लोकेशन है। तो ये पीटी के लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पे हो जाता है। तो यही सब चीज़ें हमने देखा। और साथ ही बोला जाए कि ईरान में अगर इन्वेस्टमेंट भारत करेगा तो क्यों इंपॉर्टेंट है, इस देखो इसलिए इंपॉर्टेंट भी हो जाता है कि ईरान के थ्रू जो ईरान कंट्री है इसी के थ्रू हम देखो मध्य एशिया में, मध्य एशिया से अपने संपर्क बढ़ा जाएगा, यानी इसी के जरिए हम और कंट्री मध्य एशिया जो कंट्री उनके उन देशों में अपना आवागमन आवाजाही, चाहे सामानों का, चाहे लोगों का, चाहे वस्तुओं का, सेवाओं को, चाहे फिर लोगों का परिवहन जो कि वो जो कि संभव हो सकेगा, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। साथ ही देखो हिंद महासागर के क्षेत्र में जो चीन की उपस्थिति है उसको प्रति संतुलन करने के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि देखो जो ईरान है अगर वो भारत के साथ होगा तो वो चीन की तरफ झुकाव नहीं करेगा, तो ईरान अगर भारत के साथ होगा तो जो मिडिल ईस्ट के कुछ कंट्री वगैरह वो भी देखो इसके जो पड़ोसी ईरान के देश है वो भी ईरान के इन्फ्लुएंस में भारत के साथ ही होंगे, राइट। तो ये मतलब एक तरह से ईरान जो कि भारत का अगर सहयोग करेगा चीन के अगेंस्ट थोड़ा सा बोलेगा भारत के साथ में, तो क्या होगा, भारत को एक तरह से चीन को कंटेन करने में सहयोग मिलेगा। फिर साथ ही देखो क्षेत्रीय संपर्क में भारत का नेतृत्व, जो आसपास का जो ईरान के आसपास के जो क्षेत्र वगैरह है यहाँ पे देखो भारत का नेतृत्व भी स्थापित हो सकता है। जैसे देखो बोला जाए जो आपका अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारा I N I N S T C चल रहा है, ये देखो ईरान से ही होकर गुजरेगा, तो इसलिए ईरान जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है भारत के लिए। फिर साथ ही देखो ईरान अब ये जो गलियारा है इसके जरिए देखो भारत देखो यूरोप तक जो कि अपनी पहुंच बढ़ा सकता है और इधर साउथ अफ्रीका तक भी पहुंच अपनी बढ़ा सकता है, रसिया ऊपर रसिया फिर यूरोप यहाँ तक जो कि अपनी पहुँच बढ़ा सकता है। फिर देखो कहा जाए कि ईरान भारत संबंधों का सुदृढ़ीकरण, अगर ईरान भारत जो कि इन्वेस्ट, भारत जो को ईरान में इन्वेस्ट करेगा तो ईरान भारत के जो रिश्ते वो मजबूत होंगे, ऑब्वियस सी बात है। और यूएन वगैरह में जहाँ पे भी ईरान की जरूरत पड़ेगी भारत को तो वहाँ पे ईरान जो कि भारत की तरफ से ही बोलेगा, ठीक है। तो इस तरह से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। साथ ही देखो कहा जा रहा है कि क्यों इंपॉर्टेंट और है ईरान भारत के लिए, तो जो मध्य एशिया में स्थिरता है उसको बनाए रखने के लिए जो कि भारत का रोल भी कहीं ना कहीं देखो इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ईरान अगर ईरान देखो भारत के साथ बना रहेगा तो भारत जो कि अपनी भूमिका मध्य एशिया में शांति बनाए रखने के लिए कर सकता है, जिससे देखो भारत के जो महत्वाकांक्षी एक है कि हम वैश्विक गुरु बन के सामने आए या एक लीडर का रोल निभा सके, तो भारत इससे देखो अपना लीडर वाली जो क्वालिटी है वो निभा सकेगा। साथ ही देखो बोला जाए कि लीडर वाली क्वालिटी में एक और बात कि अफगान शांति वार्ता में भारत की भागीदारी को बढ़ावा देने, तो अगर देखो ईरान और भारत की जो कि रिश्ते मजबूत होंगे तो ऑब्वियसली बात है ईरान के सहयोग के साथ जो कि भारत जो कि अफगानिस्तान पर जो शांति वार्ता है उसमें जो कि अपनी भूमिका निभा सकता है। तो यही सब बात कुछ यहाँ पे ईरान और भारत के रिश्ते के बारे में बात की जा रही है। तो यहाँ पे आपका टॉपिक खत्म होता है। अगला टॉपिक हमारा क्या होगा, इकोनॉमी का, जिसको हम लोग कल देखेंगे। धन्यवाद दोस्तों।